दोस्तों AI के जमाने में सोशल मीडिया पर कुछ भी कभी भी किसी भी तरह से वाइरल हो जाती है और जो पढ़े लिखे लोग हैं वो तो इन चीज़ों का पता लगा लेते हैं लेकिन जो लोग इन चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं लेते हैं वो इन चीजों को, इन खबरों को, इन तस्वीरों को, इन वीडियों को सच मान बैठते हैं और उसी को आगे forward करते रहते हैं हाला कि कई बार अच्छे खासे लोग, जो पड़े लिखे लोग हैं, जो समझदार हैं वो भी इन चीजों पर यकीन कर लेते हैं अभी आपने देखा होगा कुछ दिन पहले कि महंद्रे सिंग धोनी की बाते हो रही थी, बाते इसलिए हो रही कहा यह गया था कि मगद यूर्शिटी ने एक रिसर्ट की है और रिसर्ट में पाया कि यह जो तस्वीर है, यह चानक्या की है चानक्या अपने दौर में इस तरह से दिखा करते थे, हाला कि जो वो 3D model था, वो 3D model बिल्कुल महंद्रे सिंग धोनी जैसा लग रहा था और उसे लेकर लोग बात यह करने लगे कि महंद्रे सिंग धोनी का जो जन्म हुआ है, वो पहले चानक्या थे मतलब चानक्या ने फिर से जन्म लिया है, और चानक्या के सारे गुड़ जो है, वो महंद्रे सिंग धोनी के अंदर है, इसलिए उस सारे गुड़ों को क्रिकेट के मैदान पर इस्तमाल किया करते थे, इसलिए वो सारी की सारी ट्रॉफिया जीत ले गए इन चीज़ों को जब लिकर बात होने लगी, तो बहुत सारी चीज़े सामने आने लगी, गूगल, रिवर्स, इमेज़े वगरा भी किये गए, सब को जाज परताल की गई, आर्ट स्टेशन नाम की एक वेबसाइट मिलती है, जहां पर ये तस्वीर हूब हूब मिलती है, ज ये सारी खबर सामने आती है, मगद इनवर्सिटी से भी कहा जाता है, कि ये जो सारी खबरे चल रही है, हमने ऐसी कोई भी रिसर्स नहीं की है, इन खबरों पर आप विश्वास ना करें, ये सारी खबरे फेक है, तो रिपोर्ट में ये सारी चीज़े सामने आ गई, कि ये म कोई राय है कॉमेंट करके जबरूर बताएं